हम आ गए हैं आपके सामने एक बहुत ही ज़रूरी अपडेट लेकर। आरबीआई ने यूपीआई में 5 बहुत ज़रूरी अपडेट्स निकाले हैं। चलिए जानते हैं वो 5 मेजर अपडेट्स जो हो सकते हैं आपके लिए बहुत बहुत ज़रूरी। हेलो, मेरा नाम है मेधा और आप देखना शुरू कर चुके हैं josh money. जिस तरह कंपनियां अपनी ऐप्स में अपडेट लाती रहती हैं, उसी तरह आरबीआई भी अपने UPI that is unified payment interface में अपडेट लेके आया है। आरबीआई नियमों में ये बदलाव हमारे ऑनलाइन पेमेंट सिस्टम को और एफिशिएंट और सुरक्षित बनाने के लिए लेकर आ रहा है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं पहले अपडेट से। पहला अपडेट है 4 our window. अगर आप पहली बार किसी नए अकाउंट में 2000 से ज़्यादा रुपए की पेमेंट कर रहे हैं तो आपकी पेमेंट को पूरा होने में 4 घंटे का समय लगेगा। ये बदलाव आरबीआई ट्रांजैक्शन को और सिक्योर और एफिशिएंट बनाने के लिए लेकर आ रही है। ये 4 घंटे आपको एक बफर पीरियड देगा अपनी पेमेंट में कुछ भी चेंज करने का। अगर आपने ज़्यादा अमाउंट भेज दिया है तो आप उसे कम कर सकते हैं, या आपने अगर किसी गलत इंसान को वो पैसा भेज दिया है तो आप पूरी पेमेंट कैंसिल भी कर सकते हैं, हाँ, पर उन्हीं 4 घंटों में। इससे अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि ऑनलाइन फ्रॉड कम हो जाएगा। हाँ, पर ये सिर्फ उन ट्रांजैक्शन में होगा जो 2000 से ऊपर की होंगी। दूसरा अपडेट ये है कि अब आप यूपीआई की मदद से शेयर्स में इन्वेस्ट कर पाएंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसी क्या ज़रूरत आ गई यूपीआई को इसमें घुसने की, पहले भी आराम से पेमेंट हो जाया करती थी। दरअसल यूपीआई के द्वारा शेयर्स में इन्वेस्ट करने में बहुत बड़ी एडवांटेज मिलेगी। पहले जो आपके पैसे होते थे वो पहले आपको अपनी बैंक की ऐप से अपनी ब्रोकरेज ऐप जैसे ज़ीरोधा, ग्रो एक्सेट्रा में भेजने पड़ते थे। पैसे भेजने के बाद आपको बाय ऑर्डर पर लगाना पड़ता था और फिर अगर आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होता था तो वो पैसा आपका ब्रोकरेज अकाउंट में ही रह जाता था। ये खासकर तब होता था जब आपने किसी आईपीओ के लिए अप्लाई किया होता था। तो इससे होता ये था कि आपका पैसा ब्रोकरेज अकाउंट में ही पड़ा रह जाता था, ना ही आपको इसमें कोई इंटरेस्ट मिलता है। अगर यही पैसा आपके अकाउंट में होता तो कम से कम आपको इसमें सेविंग्स अकाउंट का इंटरेस्ट तो मिलता। इसलिए अब आया है यूपीआई। अब आप अपने यूपीआई अकाउंट से सीधा शेयर्स में इन्वेस्ट और खरीद सकते हो। अगर आपका पैसा एग्जीक्यूट हो जाता है तो ठीक, नहीं तो पैसा वापस आपके यूपीआई अकाउंट या सेविंग्स अकाउंट में आ जाएगा। तीसरा मेजर अपडेट है change in UPI transaction limit. पहले यूपीआई की ट्रांजैक्शन लिमिट थी 1 लाख रुपए।
अब यही लिमिट 5 लाख हो गई है कुछ खास तरह की ट्रांजैक्शंस के लिए, जैसे हॉस्पिटल्स, एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स। साथ ही साथ आपकी जो बाकी की पेमेंट्स होती हैं जैसे SIP, credit card payments, insurance आदि, उसके लिए आपको एक ई मैंडेट सेट करना पड़ता है जो आप कर सकते हैं अपने UPI current account या सेविंग्स अकाउंट से। आज से पहले अगर ई मैंडेट सेट करे UPI account में 15,000 से ज़्यादा की पेमेंट होती थी तो आपको एक OTP share करना पड़ता था, पर अब इस लिमिट को बढ़ा दिया गया है। अब ये लिमिट 1 लाख कर दी गई है। यानी कि अगर आप UPI से ई मैंडेट सेट करते हैं तो म्यूचुअल फंड, क्रेडिट कार्ड और इंश्योरेंस पेमेंट के लिए तो आपको 1 लाख तक की किसी भी पेमेंट में कोई OTP share नहीं करना पड़ेगा। चौथा मेजर अपडेट है about cash withdrawal via QR code. इसका मतलब ये है कि अब आपको पैसे निकालने के लिए हमेशा डेबिट कार्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब आप इन पेमेंट ऐप्स जैसे गूगल पे, फ़ोन पे वगैरह से भी QR code scan करके पैसे निकाल सकते हो। आप ऐसा कर पाएँ इसके लिए NPCI और हिताची दोनों ने ही UPI ATM launch किए हैं भारत के विभिन्न राज्यों में। आप UPI ATM में जाइए, एक ऑप्शन आएगा UPI cash withdrawal, उससे सिलेक्ट कीजिए, अमाउंट सिलेक्ट कीजिए, फिर एक QR code आएगा, उसे स्कैन करिए अपने ऐप से और बस मिल जाएंगे आपको आपके पैसे आपके हाथ में। पांचवा बड़ा बदलाव हो सकता है UPI पे लेटर। अगर ये आइडिया लॉन्च हो गया तो इससे क्रेडिट इंडस्ट्री को काफ़ी नुकसान हो सकता है। इसमें होगा ये कि UPI आपकी ट्रांजैक्शन देखकर आपकी क्रेडिट लाइन सेट करेगा। ये बिल्कुल एक क्रेडिट कार्ड की तरह ही काम करेगा। इसमें आपको 45 डेज का इंटरेस्ट फ्री पीरियड मिलेगा। इसमें भी आपको रिवॉर्ड्स मिलेंगे, कैशबैक्स मिलेंगे और सबसे ज़रूरी, अगर आप इसको यूज़ करोगे तो आपकी क्रेडिट लाइन भी इम्प्रूव होगी। HDFC और ICICI ने ये फैसिलिटी शुरू भी की है। ये दोनों बैंक्स अपने कस्टमर्स को pre sanction UPI credit line offer कर रहे हैं और इस फैसिलिटी का नाम है UPI पे लेटर। अब जैसे सभी की ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस इतनी बढ़ गई हैं तो ये देखना बहुत ही एक्साइटिंग हो जाएगा कि हमको कितने रिवॉर्ड्स और कैशबैक्स ऑफर मिल सकते हैं अपनी ट्रांजैक्शंस पर। तो ये थे 5 मेजर अपडेट्स UPI से जुड़े। चलिए हम आपको फिर से बताते हैं कौन से हैं वो। 4 our window, UPI से शेयर्स में इन्वेस्ट करें। UPI की Transaction Limit अब होगी 5 लाख कुछ स्पेसिफिक तरह की पेमेंट्स के लिए। UPI की मदद से आप पैसे निकाल सकते हैं। और आखिरी जो मेजर बदलाव आ रहा है वो है UPI पे लेटर, जो दे सकता है क्रेडिट कार्ड बिजनेस को बड़ी टक्कर। कैसे लगे आपको ये बदलाव और आपके क्या विचार हैं इन नए बदलावों को लेकर, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। देखते रहिए josh money. शुक्रिया।